हम लोग लास्ट लेक्चर की बात करें तो लास्ट लेक्चर मैंने आपको बताया था कि power factor जो है किस तरीके से कैसे कैसे सिस्टम को अफेक्ट करता है। हमने वहाँ पे चर्चा करी थी कि भाई किस तरीके से कंडक्टर का साइज़ अफेक्ट होता है। साथ ही साथ हमने देखा था कि भाई power factor अगर चेंज करोगे या power factor अगर पुअर करोगे तो सबसे ज़्यादा अफेक्ट जो होगा वो करंट पे पड़ेगा, करंट बढ़ने से लॉसेज बढ़ जाएंगे। और हमने ये भी देखा था कि कंडक्टर का साइज़ भी हमें बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अगेन करंट अगर ज़्यादा है तो आपको एक मोटा कंडक्टर लेना पड़ेगा ताकि आप उस करंट को बियर कर सको बिना वायर को जलाए हुए। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट हम लोगों ने discuss करी थी कि भैया kVA रेटिंग यानी कि मशीन का जो साइज़ है वो kVA रेटिंग पे उसके डिपेंड करेगा, और kVA रेटिंग कहीं ना कहीं power factor पे डिपेंड करती है। तो अगर कोई ऐसा सिस्टम है या कोई ऐसी मशीन आप मार्केट से ला रहे हो जिसका power factor पुअर है, तो ऐसे केस में उसकी kVA रेटिंग जो होगी वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि आपको काफ़ी ज़्यादा kVA रेटिंग की मशीन लेनी पड़ेगी और ऐसे केस में मशीन का साइज़ बढ़ जाएगा। तो यानी कि अगर मोटे मोटे तौर पर देखें तो power factor अगर पुअर होगा तो kVA रेटिंग ज़्यादा होगी, kVA रेटिंग ज़्यादा होगी तो एक बड़े साइज़ की मशीन हमें लेनी पड़ेगी। नाउ लास्ट में मैंने बिल्कुल आखिरी जो स्लाइड थी वहाँ पे मैंने आपको इस स्लाइड के साथ छोड़ा था कि यहाँ पे हम लोग discuss करने वाले थे कि power factor कैसे आपकी इलेक्ट्रिसिटी को बिल को डिस्टर्ब करता है या कह सकते हैं अफेक्ट करता है, और मैंने आपको कहा था इसको मैं नेक्स्ट लेक्चर बताऊंगा। तो यही वो लेक्चर है, तो इस लेक्चर के अंदर शुरू करते हैं। मेरा नाम pranjal है और आज हम लोग चर्चा करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कि किस तरीके से Electricity Bill और power factor के बीच में क्या करेक्शन है, क्या रिलेशन है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अपने घर के बारे में, आसपास के सिनारियों के बारे में, प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें पता चलने वाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, पूरा लेक्चर ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि फॉर एग्जांपल एक केस ले लेते हैं कि मेरे पास एक आरएल लोड है, ठीक है, और उस आरएल लोड के लिए मैंने यूटिलिटी से बात कर ली है ना। एक वर्ड होता है यूटिलिटी, ये वर्ड बड़ा ध्यान से समझ लो, इसको पूरी ज़िंदगी अगर आप पावर सिस्टम पढ़ोगे तो ये वर्ड आपके साथ रहेगा, यूटिलिटी। जनरली जो हम लोग पावर सिस्टम में यूटिलिटी वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब होता है सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जो सर्विस प्रोवाइड करती है। तो जनरली हम लोग जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके घर की बिजली यूपीपीसीएल से आ रही है तो आपका जो यूटिलिटी होगा वो यूपीपीसीएल हो गया। वहीं पे अगर आपकी किसी और से आ रही है, रिलायंस से आ रही है, या जो भी आपको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा है, सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, उसको हम लोग यूटिलिटी कह देते हैं। तो पावर सिस्टम के अंदर यूटिलिटी का मतलब होता है सर्विस प्रोवाइडर, यानी कि जहाँ से भी तुम अपनी बिजली खरीद रहे हो जिससे भी, तो वो जो प्रोवाइड कर रहा है आपको वो होगा आपका यूटिलिटी। तो मैं बहुत बार इस शब्द का इस्तेमाल करूंगा, तो ध्यान रखना। तो मानते हैं कि भाई मेरे पास घर है, उसके अंदर हम आरएल लोड चला रहे हैं। आरएल लोड मतलब रेजिस्टिव और इंडक्टिव लोड कॉम्बिनेशन है। नाउ क्योंकि रेजिस्टिव लोड है तो भाई ये कुछ एक्टिव पावर मांगेगा सिस्टम से, ग्रीन कलर की ले लेते हैं, और एल मतलब इंडक्टिव लोड है तो ये कुछ पिंक कलर की लाइन मांगेगा। भाई पावर का कोई कलर नहीं होता, लेकिन मैंने एक डिनोट करने के लिए ये जो ग्रीन कलर की लाइन है ये दिखा रही है एक्टिव पावर, और ये जो पिंक कलर की लाइन है ये दिखा रही है रिएक्टिव पावर, ठीक है। तो ये जो भी आरएल लोड है, क्योंकि उसे रेजिस्टेंस के अक्रॉस पावर को डिसिपेट करना है तो एक एक्टिव पावर मांगेगा।
और इंडक्टर के अक्रॉस एक मैग्नेटिक फील्ड सेटअप करनी है तो उसके लिए उसे रिएक्टिव पावर चाहिए होगी। हालांकि ये जो पिंक कलर का जो एरो है ये डबल हेडेड होगा, मैंने यहाँ पे सिंगल हेडेड बनाया ज़रूर है, पर होगा ही डबल हेडेड। क्यों? क्योंकि पावर हम ले भी रहे हैं और वापस भी दे रहे हैं। तो मैं उस हाफ साइकिल की बात कर रहा हूँ, क्वार्टर साइकिल की, जिसके अंदर हम लोग रिएक्टिव पावर विड्रॉ कर रहे हैं सिस्टम से, ठीक है, यानी कि हम यूटिलिटी से पावर ले रहे हैं। नाउ अगर हम बात करते हैं यूटिलिटी, तो यूटिलिटी की टर्म में बात करें तो भाई अगर हमारा कोई लोड है वो आर एल लोड है और वो एक्टिव और रिएक्टिव दोनों ले रहा है, तो अगर हम इसको मेजर कैसे करेंगे, यानी कि यूटिलिटी पैसा कैसे कमाता है? तो यूटिलिटी क्या करता है कि जो भी तुम उससे पावर डिमांड कर रहे हो वो क्या करेगा, एक मीटर लगा देगा उसके ऊपर, और ये जो मीटर होगा इसकी जो रीडिंग होगी इसके थ्रू वो अपने पैसे बनाएगा। तो जनरली ये जो अगर हम घर की बात करते हैं डोमेस्टिक लोड की, तो जनरली ये जो मीटर होता है ये होता है आपका kilowatt hour meter. Kilowatt hour मतलब एनर्जी को मेजर करने वाला, एक्टिव पावर की एनर्जी, यानी कि ये जो भी तुम एक्टिव पावर पी ले रहे हो वो कितनी देर तक ले रहे हो, यहाँ से हमारी एक यूनिट बनती है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? सो, ये जो किलोवाट आवर मीटर होता है, क्योंकि वॉट यूनिट जो होती है किसकी होती है, this is your active power की यूनिट होती है। तो ये जो एनर्जी मीटर है ये एक्टिव पावर को ही मेजर करेगा, ठीक है। तो ये बड़ी खास बात हो गई, यानी कि जो तुम्हारे घर का जो लोड लगा हुआ है वो जो यूटिलिटी जो पैसा तुमसे वसूलेगी, जो तुम पावर कंज्यूम कर रहे हो, वो on the basis of active power वसूलेगी, ठीक है। तो ये जो तुम्हारा किलोवाट आवर मीटर है ये केवल मेजर करेगा एक्टिव पावर, यानी कि तुम्हारे घर का जो बिल आएगा वो एक्टिव पावर के बेसिस पे आएगा। ना यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। समस्या क्या है? समस्या ये है कि जो ये रिएक्टिव पावर देख रहे हो ना, ये एक तरीके का लॉस कंपोनेंट बन जाएगा। यानी कि अगर यूटिलिटी से पूछोगे तो देखो तुमने बिल, यानी कि आपने घर में जो बिल आ, मीटर लगाया है electrical meter, वो आपका केवल एक्टिव पावर मेजर कर रहा है, लेकिन ले तुम रिएक्टिव पावर ही रहे हो सिस्टम से। और अभी हमने पीछे के जो भी लेक्चर discuss करे आपने देखा था कि जो भी रिएक्टिव पावर होती है वो अल्टीमेटली जगह भी घेरती है, स्पेस रिक्वायर भी होता है उसे, और साथ ही साथ करंट भी बढ़ा देती है, तो लॉसेज भी बढ़ जाते हैं। उन लॉसेज को कम करने के लिए आपको मोटे कंडक्टर भी लेने पड़ते हैं। तो यूटिलिटी की नज़र से देखो तो वो तुम्हें, वो जो उसको पैसा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है वो केवल एक्टिव पावर से हो रहा है, और लॉसेज जो हो रहे हैं वो दोनों से हो रहे हैं, उसे कंडक्टर का साइज भी बढ़ाना पड़ रहा है। तो ये जो रिएक्टिव पावर जो तुम सिस्टम से मांग रहे हो, इसका तो कुछ हुआ ही नहीं, ये तो लॉस की तरह चला गया ना, क्योंकि ये तो तुमने इसके तो पैसे दिए ही नहीं ना तुमने यूटिलिटी को। बात समझ में आ रही है? ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आपने किसी से सत्तर रुपये मांगे, उसने पचास का नोट दिया और बीस रुपये आपको सिक्के में दिए। तो आपने कहा कि हम जो मीज़र करते हैं भाई, हमारा जो मीटर है वो मीज़र करेगा केवल नोट को, तो वो क्या करेगा, नोट को मीज़र करेगा और आपको पचास रुपये लौटा देगा। लेकिन ये जो बीस रुपये के जो सिक्के दिए थे, यानी कि रिएक्टिव पावर, ये तो वो लौटाएगा ही नहीं, क्योंकि कहेगा भाई जो हमारा मीटर है, जो हमारा लेन देन वाला है, वो तो कह रहा है केवल हम सिक्के तो हम मीज़र ही नहीं करते। तो आपने रुपए तो उसे सत्तर दिए, लेकिन आपके पास वापस रेवेन्यू कितने का पहुंचा? रेवेन्यू केवल आपके पास पहुंचा पचास रुपए का। तो ये जो बीस रुपए थे ये लॉस चले गए। तो इसी तरीके से यूटिलिटी जो है इसको ही लॉस हो जाएगा। तो ये जो लॉस है, यानी कि ये जो रिएक्टिव पावर है, इसको कैसे मेजर करा जाए, यानी कि इसको कैसे शामिल किया जाए। तो अब तक प्रॉब्लम समझ में आ गई होगी। तो जनरली अगर हम लोग बात करते हैं किलोवाट मीटर की, किलोवाट आवर मीटर की, यानी कि जो एक्टिव पावर को मेजर करता है, तो उसके साथ प्रॉब्लम ये है कि वो नुकसान करेगा यूटिलिटी का। अब भैया यूटिलिटी तो ठहरे बिजनेसमैन, यानी कि कोई भी अगर सिस्टम है यार, रिलायंस अगर तुम्हें पावर दे रहा है तो उसका तुम्हारी सर्विस करने का उसका कोई ऐसा खास मोटो नहीं है, वो अपना बिजनेस है उसका, तो उसको तो प्रॉफिट चाहिए होगा। और यहाँ से साफ साफ दिख रहा है कि हमें क्या हो रहा है, हमें हो रहे हैं लॉसेस। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, ये बात समझ में आ गई। तो ये लॉसेस को कैसे कवर करा जाए, इस लेक्चर में ये भी सीखने को मिलेगा। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे यूटिलिटी इस रिएक्टिव पावर को काउंट करवाता है, क्योंकि जो हमारे घर का मीटर है वो तो केवल एक्टिव पावर को मेजर कर रहा है। साथ ही साथ ये भी आपको सीखने को मिलेगा इस लेक्चर में कि कैसे power factor आपके इस रिएक्टिव पावर को अफेक्ट करेगा, आपके मीटर को अफेक्ट करेगा। तो उसके ऊपर जरा देखते हैं। तो पहले आपको प्रॉब्लम समझ में आ गई होगी कि जनरली अगर हम किलोवाट आवर मीटर यूज़ कर रहे हैं तो उसकी क्या समस्याएं हैं और कैसे वो कंज्यूमर के लिए फायदेमंद है लेकिन यूटिलिटी के लिए नुकसानदेह। ठीक है, तो अब तक समझ में आ गया होगा प्रॉब्लम क्या है ना। अब बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, यहाँ से बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी शुरू होती है। और यहाँ पे मैं दो तरीके आपको बताऊंगा जिस तरीके से रिएक्टिव पावर को हम लोग Electricity Bill में इंक्लूड कर सकते हैं। देखो भाई, मैंने अभी पीछे आपको बताया कि यूटिलिटी आपको एक्टिव और रिएक्टिव दोनों दे रहा था, लेकिन घर में जो तुमने किलोवाट आवर मीटर लगा रखा था वो केवल एक्टिव पावर को मेजर कर रहा था। तो रिएक्टिव का लॉस जो हो रहा था, रिएक्टिव पावर यानी कि तुम कंज्यूम कर रहे हो, उसकी वजह से कंडक्टर का साइज मोटा करना पड़ रहा है, रिएक्टिव पावर कंपनसेशन डिवाइसेस लगानी पड़ रही हैं, लेकिन तुम उसके लिए पे नहीं कर रहे हो। ठीक है, तो फिर यूटिलिटी को तो नुकसान है। तो यहाँ पे एक सॉल्यूशन निकाला। तो दो तरीके जिस तरीके से जो इस्तेमाल करे जाते हैं, यूटिलिटी जिसका इस्तेमाल करती है Electricity Bill में रिएक्टिव पावर को इंक्लूड करने के लिए। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो वो जरा देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट। तो पहला तरीका कि मान लेते हैं हमारे पास यूटिलिटी है, यूटिलिटी मतलब पावर सिस्टम जहाँ से तुम पावर ले रहे हो और वो तुम्हें एक्टिव रिएक्टिव दोनों पावर दे रही है। तो आप क्या करोगे, एक्टिव रिएक्टिव दोनों पावर सप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ पे अगर आप एक किलोवाट आवर मीटर यूज़ करते हो, यानी कि अगर यूटिलिटी आपको किलोवाट आवर मीटर प्रोवाइड करवा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे केस में, इस पर्टिकुलर केस में आप लोग क्या करोगे, केवल आपका जो मीटर है वो एक्टिव पावर को मेजर करेगा। ना ये जो रिएक्टिव पावर जो भी हमने पीछे देखा कि छूट जा रही थी मेजर होने से, तो इसका सॉल्यूशन क्या निकाला, एक सॉल्यूशन ये निकाला यूटिलिटी ने कि अगर आप रिएक्टिव पावर ले रहे हो तो इसके लिए आपको सर चार्ज देना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये शब्द है, सर चार्ज देना होगा फॉर एक्स्ट्रा क्यू, यानी कि जो तुम क्यू ड्रॉ कर रहे हो ना, ये ये फ्री में नहीं जाएगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है भाई, यूटिलिटी तुम्हारा क्या है, यूटिलिटी या यूटिलिटी, यूटिलिटी जैसे फॉर एग्जांपल रिलायंस है, तो रिलायंस तो भाई कंपनी है ना, उसको तो अपना प्रॉफिट को ग्रोथ करना है और वो तुम्हारे लिए लॉस नहीं बियर करेगी। तो ये जो रिएक्टिव पावर तुम ले रहे हो, ये तुम्हारा जो मीटर तुमने यूज़ कर रखा है किलोवाट आवर मीटर, ये तो केवल एक्टिव पावर को मेजर कर रहा है, पी को, केवल पी को मेजर कर रहा है। तो इस क्यू के लिए क्या करते हैं, इस क्यू के लिए ये जो यूटिलिटी होती है ये आपके बिल में लगा के भेजती हैं सर चार्जेस। क्लियर हो रहा है? तो ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, सरचार्ज, electrical engineering में, ये मतलब पावर सिस्टम में अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इसका नाम रहता है और लोगों को कहीं ना कहीं आपने अगर बिल ध्यान से देखोगे तो सरचार्ज कभी कभी आपको दिख जाएगा लिखा हुआ। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आया? तो अगर आपका जो सिस्टम, अगर आपका जो कंज्यूमर है, अगर यूटिलिटी का जो कंज्यूमर है, जैसे कि हम लोग हो गए, कोई भी कंज्यूमर है, वो अगर रियल पावर मेजर कर रहा है, यानी कि किलोवाट आवर मीटर का इस्तेमाल कर रहा है, तो ऐसे केस में हम लोग क्या करेंगे, यूटिलिटी आपके ऊपर एक सरचार्ज डालेगी फॉर एक्स्ट्रा क्यू, यानी कि जो भी तुम रिएक्टिव पावर ड्रॉ करोगे। ठीक है, आई होप समझ में आ रहा होगा। नाउ यहाँ पे एक ब्रैकेट में बड़ा इंपॉर्टेंट ऑप्शन लिखा हुआ है लो power factor. तो भाई आपको पता है कि power factor जो होता है, मैंने अभी पिछले लेक्चर में आपको बताया था, वो इनडायरेक्टली रिएक्टिव पावर को कंट्रोल करता है। यानी कि अगर power factor को, अगर मान लेते हैं power factor पुअर है, तो इसका सीधा सीधा मतलब क्या होता है कि रिएक्टिव पावर की डिमांड बढ़ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, ये लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस करा था। और ऐसा इसलिए भी है क्योंकि सीधी सी बात है, power factor अगर पुअर है, इसका मतलब जो एक्टिव पावर का जो कंपोनेंट है टोटल एपरेंट पावर में, वो बहुत कम है। तो बची हुई पावर कहाँ जा रही है, तो बची हुई पावर किस में जा रही है, क्यू में। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ से इसीलिए मैंने आपको कहा था कि power factor एक इनडायरेक्टली ये बताता है कि सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर के साथ क्या हो रहा है, कैसी डिमांड है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करी थी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है लो power factor, यानी कि अगर आप लो power factor के केस में ये जो एक्स्ट्रा क्यू चार्ज करोगे, आप सिस्टम से डिमांड करोगे, इस डिमांड को आपका मीटर भले ही ना पकड़े, ये जो मीटर लगाया हुआ है ये भले ही आपका केवल पी बताए, लेकिन ये जो तुम एक्स्ट्रा पावर ले रहे हो ना रिएक्टिव पावर, ये आपके बिल में लग के आ जाएगी सरचार्ज के रूप में। ठीक है, समझ में आ गई होगी ये बात। ना एक तरीका और है, एक तो ये हो गया कि भाई इसमें तो झमेला है यार बहुत यार, क्योंकि एक्टिव पावर मेजर करोगे बिल में आएगा बढ़ के, अब हो सकता है कंज्यूमर लड़ने आ जाए कि यार बिल तो हमारा रीडिंग तो इतनी आ रही है, तो भाई अब हर electrical engineer समझाएगा थोड़ी बैठ के वहाँ पे जेई आपको कि नहीं यार आपका सरचार्ज आया है, रिएक्टिव पावर क्या होती है और power factor आपके घर का पूरा है, ये सब कोई नहीं करता। ठीक है, तो इसका एक सॉल्यूशन और है, एक सॉल्यूशन यूटिलिटीज़ ने और निकाला कि मान लेते हैं ऐसा कोई कंज्यूमर है जो रिएक्टिव पावर ढंग से रिएक्टिव पावर चार्ज ले रहा है, तो हमें उस पर पैसा बहुत खर्च करना पड़ रहा है, यानी कि एक अच्छी खासी क्वांटिटी में वो रिएक्टिव पावर ले रहा है। क्लियर हो रहा है। तो ऐसे केस में हम लोग किलोवाट आवर मीटर की जगह क्या करते हैं, kVAr meter लगा देते हैं। ना ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मीटर है kVAr, इसका ये जल्दी, ये बेसिकली इंडस्ट्रीज में यूज़ होता है kVAr meter, हम लोग घरों में ये नहीं देखते, घरों में हम लोग के किलोवाट आवर मीटर ही देखते हैं। तो इंडस्ट्रीज़ में क्यों, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ में अभी हम लोग आगे चर्चा करेंगे इसके बारे में, इंडस्ट्रीज़ के मीटर में क्या अंतर होता है। अभी इतना समझ लो कि एक तरीका और है, यानी कि दो तरीके मैंने बताए थे। तो पहला तरीका क्या है कि यूटिलिटी इस रिएक्टिव पावर को इनकॉर्पोरेट करने के लिए, यानी कि इनको बिल में इंक्लूड शामिल करने के लिए बिल में सरचार्ज लगा के दे सकती है। दूसरा क्या कर सकती है यूटिलिटी कि भैया एक kVAh meter, यानी कि kVAr meter, ठीक है, kVA meter, इसको kVA meter की तरह रखो, आर, आर तो केवल एनर्जी को डिनोट करने के लिए, ठीक है, क्योंकि पावर इंटू टाइम जो होता है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, तो इस तरीके से तो kVA meter का इस्तेमाल कर रहा है ना। kVA क्या होता है, ये यूनिट सुनी सुनी लग रही होगी ना, ये यूनिट होती है एपरेंट पावर। एपरेंट पावर मतलब P और Q दोनों उसके अंदर इंक्लूड होते हैं। अगर S की बात करें एपरेंट पावर की तो अंडर रूट में P square plus Q square, ठीक है, ये सब चर्चा कर चुके हैं हम लोग पीछे।
तो kVA meter क्या करेगा, ये एपरेंट पावर को मेजर करेगा, यानी कि भैया टोटल आपने कितनी सिस्टम से पावर डिमांड करी, ये क्या करेगा, ये टोटल पावर बता देगा, यानी कि दोनों को पी और क्यू ये मीटर ही मेजर कर लेगा। क्लियर हो गया। तो यानी कि अगर हम बात करते हैं यूटिलिटी की, तो यूटिलिटी के पास दो तरीके हैं रिएक्टिव पावर को बिल में शामिल करने के। एक तरीका ये है कि सरचार्ज लगा दो कि जो भी तुम भाई रिएक्टिव पावर ले रहे हो उसका एक्स्ट्रा पैसा पे करो। दूसरा क्या है, ये सरचार्ज उरचार्ज का झाड़ छोड़ो, कंज्यूमर लड़ने आ जाएंगे तुम्हारे पे, इतना छोड़ो इसको यार। इसके जगह क्या करो, एक, एक सिंपल तरीका निकालते हैं, एक ऐसा मीटर बना लेते हैं जो दोनों को मेजर कर ले, और उस मीटर का नाम हो गया kVA meter. क्यों? क्योंकि kVA ऑब्वियस सी बात है, kVA आपका ये जो मीटर होगा ये बताएगा कि टोटल पावर कितनी डिमांड करी तुमने सिस्टम से। उस टोटल पावर के अंदर भैया एक्टिव भी आ जाएगी और रिएक्टिव भी आ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो kVA meter जो तुम इस्तेमाल करोगे ये टोटल पावर बताएगा और टोटल में दोनों आ गए। तो भाई इसके अंदर किसी भी तरीके के हमें सरचार्ज की ज़रूरत नहीं होगी। यानी कि अगर आपके, अगर आपके सिस्टम में, यानी कि अगर आपके घर है या इंडस्ट्री है और वहाँ kVAr meter मैं अगर लगा दूँ तो किसी भी तरीके का सरचार्ज जैसा कॉन्सेप्ट तुम्हारे बिल में लग के नहीं आएगा। तुम्हारा बिल जो लिख के आएगा एग्जैक्ट उतने ही रुपए आपको पे करने होंगे। वहीं पे अगर तुम्हारा बिल तुमने चालाकी दिखाई और किलोवाट आवर बिल अपने में लगाया है, बिल सॉरी हाँ किलोवाट आवर मीटर लगा रखा है घर में, तो ऐसे केस में क्या होगा, अगर आपका मीटर किलोवाट आवर का है तो यानी केवल एक्टिव पावर को मेजर कर रहा है, तो यूटिलिटी आप पे फाइन डालेंगी सरचार्ज के रूप में। ठीक है, तो सरचार्ज एक तरीके का फाइन है। क्लियर हो गया। तो ये बेसिकली दो तरीके हैं जिससे हम यूटिलिटी जो होती हैं, यानी कि जो कंपनीज होती हैं जो आपको बिजली प्रोवाइड कर रही हैं, वो अपना लॉस जो होती है वो रिकवर करती हैं। यानी कि रिएक्टिव पावर अगेन एक लॉस है। ठीक है, और मैंने आपको ये भी समझा दी क्यों लॉस हो रहा है, क्योंकि रिएक्टिव पावर अगर सिस्टम में है तो भाई वो जगह घेरेगा, तो जगह घेरेगा तो उसके लिए आपको कंडक्टर मोटर यूज़ करना पड़ेगा और कंपनसेशन डिवाइस भी यूज़ करने पड़ेंगे, तो पैसा खर्च करेगी यूटिलिटी, और वो पैसा अगर खर्च करेगी तो वो आपसे भरपाई करेगी। भरपाई कैसे करेगी, सरचार्ज के रूप में या फिर केवी मीटर लगा के। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो I hope ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। नाउ आगे चलते हैं। ना अब भैया आपने इतना कुछ बताया सरचार्ज के रूप में, तो जरा सरचार्ज के बारे में देख लेते हैं। तो ये सर देखो, सरचार्ज की अगर एग्जैक्ट डेफिनेशन गूगल पे टाइप करोगे ना सरचार्ज, तो वहाँ लिख के आ जाएगा कि एक्स्ट्रा पैसे या एक्स्ट्रा कोई भी चीज़ जो आपको एज अ पेनाल्टी देनी पड़े। हम लोग बात कर रहे हैं power factor सरचार्ज की, यानी कि वो सरचार्ज जो रिएक्टिव पावर यानी कि power factor पुअर होने के कारण तुम्हें देने पड़ रहे हैं। ठीक है, तो इसका डेफिनेशन समझ लो। power factor सरचार्ज क्या होता है, काफ़ी बार वाइवा में पूछ लेते हैं। ठीक है, तो extra charge paid by consumer as a penalty, बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ पर है। ठीक है, कि एज एक पेनाल्टी की तरह, if their load power factor is below the desired level. Clear हो गया यहाँ पे, यानी कि इसका मतलब समझ में आ गया होगा, फिर भी बता दे रहा हूँ। जो भी एक्स्ट्रा पैसे जो कंज्यूमर से पेनाल्टी की तरह चार्ज करे जाएंगे, अगर उनका power factor, load power factor एक डिजायर्ड लेवल के नीचे है। क्लियर हो गया यहाँ पे, क्योंकि मैंने अभी आपको पीछे बताया था भाई रिएक्टिव पावर का कोई वैसा सिग्निफिकेंस नहीं है कि तुम रिएक्टिव पावर की डायरेक्ट बात करो।
आप क्या जज कर सकते हो, आप power factor से निकाल सकते हो, क्योंकि power factor इनडायरेक्टली मेजर करता है, तो हम power factor के बेसिस पे चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि रिएक्टिव पावर का तो हम नहीं चार्ज कर सकते कि यार ठीक है अच्छा चलो एक के वी ए आर आ रहा है तो हम उसको ले लेंगे, ठीक है, या दो के वी आर है तो हम उसको चार्ज करेंगे इतना। नहीं नहीं, power factor को एक लेवल बनाना बड़ा आसान है, क्योंकि power factor हम जानते हैं कि जीरो से लेके वन के बीच में, देखो इसको समझो, जो भी जो इंजीनियर्स ने पुराने समय में ये जो चार्जेस और ये सब बनाए हैं, इनके पीछे बड़ा दिमाग लगाया गया है। power factor की बात करें, power factor इक्वल टू होता है कॉस थीटा, कॉस थीटा मतलब जीरो से लेके वन, तो भाई इसकी वैल्यू जो है वो जीरो से लेके वन की, यानी कि एक रेंज बाउंड है, तो इस रेंज बाउंड के अंदर हम पेनाल्टी जो लगाएंगे उसको लगाना बड़ा आसान है, क्योंकि हमें पता है कि वन मैक्सिमम है और जीरो मिनिमम है, तो हम रेंज बना लेंगे, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करते रिएक्टिव पावर की लगाने की, penalty on the basis of, अगर हम लोग क्या करते, अगर हम लोग सरचार्ज जो है on the basis of Q लगाते केवल, तो क्यू को कैसे करोगे, क्योंकि क्यू तो तुम्हारा कितना भी हो सकता है ना, कोई ग्यारह के वी ए आर मांग रहा है, ये के वी आर यूनिट होती जानते होगे रिएक्टिव पावर की, तो ग्यारह के वी आर मांग रहा है, कुछ पाँच के वी आर मांग रहा है, तो किस बेसिस पे चार्ज करोगे यार, कुछ सौ के वी आर मांग रहे हैं, तो भाई ये एक बहुत ही बड़ा, मतलब एक आ, कह सकते हो तुम एक वाइड एरिया है, उसको कवर कैसे करोगे, समझ में आ रहा है। अब जो ग्यारह के वी आर मांग रहा है उसको कैसे कंट्रोल करोगे, जो पाँच मांग रहा है, जो सौ मांग रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमने क्या करा, हमने इन सबको सॉल्व करके ऑन द बेसिस ऑफ जो पेनाल्टी लगाएंगे, यानी कि power factor का जो सरचार्ज लगाओगे वो on the basis of power factor लगाएंगे। तो यहाँ आ गया power factor पिक्चर में, क्लियर हो गया। तो अब तक power factor दूर था, लेकिन अब पिक्चर में आया power factor, बड़ा इंपॉर्टेंट। तो हमने क्या करा, हमने कहा कि भाई जो यूटिलिटीज़ थे उन्होंने कहा कि अगर आप रिएक्टिव पावर भैया हमसे ले रहे हो तो पैसा तो तुम्हें देना पड़ेगा ज़्यादा, और पैसा कितना देना पड़ेगा उसके लिए हम सेट करेंगे लेवल। अगर तुम उस लेवल से नीचे जाओगे तो वो लेवल डिसाइड करेंगे तुम्हें कितना पैसा देना पड़ेगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो वो जो लेवल होते हैं ना, वो कौन सेट करता है, सेट बाय यूटिलिटीज। देखो यहाँ लिखा हुआ है कि ये जो लेवल होते हैं सरचार्ज के, कि भाई कोई जो है, जैसे मान लेते हैं मैं हूँ, मेरा पड़ोसी है, मेरा पड़ोसी बेकार power factor की मशीन चला रहा है, मैं अच्छे power factor की, तो मैं अगर अच्छे power factor की चला रहा हूँ तो मेरे बिल में जो सरचार्ज लग के आएगा वो कम आएगा। लेकिन पड़ोसी के बिल में जो रिएक्टिव पावर ज़्यादा ले रहा है तो वो लोड भी पावर सिस्टम पे ज़्यादा डाल रहा है, तो यूटिलिटी उसको ज़्यादा सरचार्ज लेके भेजेंगे। तो ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा लेवल। किसका लेवल, power factor का लेवल। और ये लेवल कौन सेट करता है, ये लेवल सेट करती है यूटिलिटीज़। यानी कि भाई अगर मान लेते हैं तुम उत्तर प्रदेश में रह रहे हो तो यहाँ के सरचार्ज लेवल अलग होंगे power factor के, अगर आप मध्य प्रदेश में रह रहे हो तो वहाँ अलग होंगे, दिल्ली में अलग होंगे। तो ये कौन डिसाइड करता है, ये उस पर्टिकुलर स्टेट की यूटिलिटीज़ डिसाइड करती हैं। क्लियर हो गया ना। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि ये दे रखा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग सा एग्जाम्पल है, बहुत ध्यान से समझना इसको, सारे दिमाग बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, दिमाग खुल जाएगा तुम्हारा, ठीक है। आ, पेन का कलर दूसरा ले लेता हूँ, रेड से देखते हैं। ओके, तो देखो अब क्या होता है, जैसे कि मतलब भैया अगर hundred percent power factor, hundred percent मतलब वन, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि power factor अगर 0.8 है तो इसका मतलब 80 परसेंट याद होगा आपको, पिछले लेक्चर्स में हमने चर्चा करी थी। तो जब भी हम power factor लिखते हैं ना, जैसे 0.7 तो मतलब 70 परसेंट इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो उतना परसेंटेज जो है उसके अंदर एक्टिव पावर है। ना power factor 100 परसेंट का मतलब क्या हुआ, इसके अंदर 100 परसेंट एक्टिव पावर है। समझ में आ रहा है? सब कनेक्ट करते चलना है, मैं दस बार बता चुका हूँ आप लोगों को। कभी भी कुछ भी पढ़ो उसको पुरानी नॉलेज से जरूर कनेक्ट करो, अगर नहीं कनेक्ट करोगे तो ये दिक्कत की बात है। तो जो भी पढ़ रहे हो उसे कनेक्ट करते चलो, ठीक है, कुछ भी यूँ ही नहीं पढ़ना है। तो ये जो हंड्रेड परसेंट लिखा है इसका मतलब क्या हुआ, सिंपल सी चीज़ है, हंड्रेड परसेंट मतलब पूरा का पूरा एक्टिव पावर है। क्लियर हो गया? मैंने आपको बताया था, याद होगा, ये देखो यहाँ पे लिखा भी है जीरो पॉइंट सेवन मतलब सेवेंटी परसेंट इसके अंदर एक्टिव पावर है। ठीक, समझदार हो, याद आ गया होगा। ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट एक्टिव पावर है भाई। अब हंड्रेड परसेंट एक्टिव पावर है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो कोई सरचार्ज नहीं लगेगा आप पर। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब एक चीज़ और दे दी इन्होंने, हंड्रेड परसेंट तो दिया ही दिया, साथ में कंडीशन और दे दी, बट नाइन्टी परसेंट और मोर। भाई अगर हंड्रेड परसेंट तो यार पॉसिबल ही नहीं है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, हंड्रेड परसेंट तो संभव ही नहीं है, क्योंकि कुछ तो रिएक्टिव मांगोगे। तो उन्होंने कहा चलो ठीक है यार, दस परसेंट की एक रेंज प्रोवाइड कर दी, यानी कि हंड्रेड से लेके अगर नाइन्टी तक तुम्हारा power factor है, यानी कि वन से लेके जीरो पॉइंट नाइन तक अगर तुम्हारा power factor है तो आपको कोई सरचार्ज नहीं देना पड़ेगा, आप इस पर ताली बजा सकते हैं। क्यों? ये बड़ा इंपॉर्टेंट काम करा, ये बहुत ही अच्छा काम करा सरकार ने, यूटिलिटीज़ ने। क्यों? क्योंकि भैया यहीं पे आपके घर आ जाते हैं, यानी कि यहाँ आ जाते हैं domestic लोड, domestic लोड, समझ रहे हो? इसीलिए तुम्हें कभी अपना बिल देखना तो उसमें तुम्हें सरचार्ज जीरो देना पड़ता है power factor के बेसिस पे। क्यों? क्योंकि आप लाया करते हैं इस रेंज के अंदर। तो ये काम बहुत अच्छा करा, अगर ये नहीं करती, यानी कि हो सकता है भाई अभी अच्छा करा है, हो सकता है आने वाले समय में सरकार इसको चेंज कर दे, सरकार कहे नहीं भैया अगर वन से कम है तो यहाँ पे आपको कुछ परसेंट सरचार्ज देना पड़ेगा, तो अगर ऐसा कर देगी तो ये दिक्कत की बात हो जाएगी, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। तो इसलिए क्या है, domestic लोड जितने भी होते हैं जनरली, जो तुम्हारा हो गया, पड़ोसी घर हो गया, आसपास के जो कॉलोनी देखते हो, सब domestic लोड के अंदर में आते हैं। तो उनका जनरली जो रिएक्टिव पावर का जो डिमांड है, या कह लो दूसरे टर्म में इनडायरेक्टली power factor, यानी कि उनके जो घर का power factor होता है वो कितना होता है, वो वन से लेके जीरो पॉइंट नाइन के बीच में होता है। वन तो संभव ही नहीं है, आइडियल हो गया, यानी कि प्योर एक्टिव कोई नहीं मांगता। तो नाइन्टी परसेंट प्लस होता है, यानी कि जीरो पॉइंट नाइन प्लस हमें power factor घरों का होता है, इसीलिए हमें कोई सरचार्ज नहीं देना पड़ता। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो हम लोग के घर आ गए यहाँ पे, तो यहाँ पे आ गया मैं और तुम सब आ गए इसके अंदर। क्लियर हो गया यहाँ पे domestic लोड। नाउ अब जरा नीचे चलते हैं। सो, इसको हम एक नाम और देते हैं, याद है आपको एक नाम और दिया था मैंने, good power factor. तो हम लोग good power factor की रेंज में आते हैं। ठीक है, देखो यही रेंज तो थी, याद होगा आपको मैंने बताया था वन से लेके जीरो पॉइंट नाइन, स्पेक्ट्रम याद करो तो ये हमारी वो रेंज थी जिसको हम लोगों ने कहा था good power factor की रेंज, तो ये वो रेंज हो गई। ठीक है, अच्छा एक चीज़ और याद रखना, मैंने अभी लिखा था कि लेवल सेट बाय यूटिलिटीज़, तो भैया ये हम बात कर रहे हैं इंडिया में किसी पर्टिकुलर स्टेट की, तो ये एक एग्जाम्पल के तौर पे अगर तुम इंडिया में जाओगे तो कई जगह पे हो सकता है ज़ीरो से वन से लेके ज़ीरो, अगर तुम कहीं अच्छी जगह जाओगे, यानी कि जहाँ पे अच्छी इन द सेंस अच्छा नहीं कहेंगे, कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू से बुरी जगह हो गई, जहाँ पे बहुत टाइट ध्यान रखा जाता है कि नहीं एकदम अच्छा होना चाहिए power factor, तो वहाँ पे हो सकता है आपको 0.95 दिखे, यानी कि 1 से लेके 0.95 तक है तब तक तो तुम पे कोई सरचार्ज नहीं लगेगा। अगर 0.94 हो गया तो सरचार्ज मीटर में लग के आ जाएगा। तो ऐसी जगहें भी होती हैं, बहुत ऐसे ज़्यादा एग्जाम्पल हैं, बहुत स्टेट हो सकती हैं अमेरिका में। आप नेट पे सर्च करोगे आपको बहुत ईजिली मिल जाएगा। तो कई जगहों पे क्या होता है, ये जो बैंड है ना जिसमें आपको कोई सरचार्ज नहीं देना होता है, तो ये बहुत छोटा भी हो सकता है और वाइड भी हो सकता है। हो सकता है कुछ ऐसी जगह जाओ जहाँ पे आपको 1 से लेके 0.8 तक कोई सरचार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो ये जनरली बहुत रेयर होता है, क्योंकि 0.8 तक आते आते आप bad power factor की कैटेगरी में आ जाते हो। याद होगा ना, याद है आपको, 1 से लेके 0.9 good power factor, 0.9 से 0.8 bad power factor और 0.8 से बिलो poor power factor. याद है आपको ये चीज़? ठीक है, तो वही चीज़ है। क्लियर? नाउ आगे चलते हैं। नाउ दूसरा केस आ जाता है यहाँ पे 90% से 0.88। देखो बड़ा एकदम से देखो टाइट बैंड हो गया। जैसे ही तुम 90% से नीचे उतरे तो बैंड देख रहे हो एकदम 90 से 0.8, 88%, 90 से 88, बहुत जरा सा, यानी कि 2% का बैंड आ गया अब। ठीक है, तो 90 से अगर 88, 2% नहीं कुछ अलग ही आएगा, बल्कि इसको हम कैलकुलेट कर लोगे अगर 88 डिवाइड बाई 90 तो पता चल जाए कितना परसेंटेज का बैंड है। ठीक है, समझ में आ गया। तो यानी कि अगर हम बात करते हैं 0.9 से नीचे उतरे तो 0.88, ये जो रेंज है इसमें आपको 2% सरचार्ज देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही तुम 0.9 से नीचे उतरते हो एकदम से huge amount of reactive power draw होती है। क्लियर हो गया? तो इसीलिए हमसे सरचार्ज क्यों नहीं लिया जाता domestic लोड से power factor के बेसिस पे, क्योंकि हम लोग का जो power factor होता है जनरली वो 0.9 के ऊपर होता है, और ऐसे केस में जो रिएक्टिव पावर डिमांड होती है वो यानी कि 0.9 के ऊपर अगर आप जाओगे 0.9 के ऊपर, तो ऐसे केस में क्या होगा, हमारी जो रिएक्टिव पावर की डिमांड है वो क्या होती है, वो नेग्लिजिबल होती है, मतलब ना के बराबर। क्लियर हो रहा है? तो बहुत ही नेग्लिजिबल हम लोग रिएक्टिव पावर मांग रहे हैं, तो इसीलिए क्या होता है कि वो लोग यूटिलिटी कहते हैं चलो छोड़ो यार, क्या ही इनको परेशान करें। ठीक है, तो इसलिए हम लोग को वो छोड़ देते हैं, इग्नोर कर देते हैं compare to the industrial load. Clear हो गया? तो जीरो अगर आप इससे नीचे आ जाते हो कैटेगरी में, सेकंड कैटेगरी में, तो वहाँ पे देखो नाइन पॉइंट नाइन से पॉइंट एट एट जाओगे, यानी कि नाइन्टी परसेंट से एट्टी पर एट्टी एट परसेंट, तो दो परसेंट सरचार्ज देना पड़ेगा, यानी कि जितना भी तुम्हारा बिल आ रहा है उसका दो परसेंट तुम्हें एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। क्लियर हो रहा है? यानी कि हज़ार रुपये आ रहा है तो आप निकाल सकते हो हज़ार का दो परसेंट तुम्हें देना पड़ेगा आपको एज अ सरचार्ज। क्लियर हो गया? यहाँ पे समझ में आ रही होगी, यानी कि अगर आपका बिल हज़ार आया है, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो हज़ार का आपको 0.02 यानी कि बीस रुपये आपको देने पड़ेंगे बिल के एज अ सरचार्ज रुपये। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब एक और इसके नीचे आते हैं, लेकिन हम यहाँ पे नहीं माने, कुछ ऐसी इंडस्ट्री होंगी जो और poor power factor पे जाएंगी। तो देखो अब क्या है, बड़ा ध्यान से देखने वाली बात है, अगर 88 से 85 की रेंज में आ गए तो 4% सरचार्ज, और नीचे जाओगे 85 से 80 की रेंज में आ गए तो 9% सरचार्ज। देख सकते हो कितना ज़्यादा सरचार्ज है। और वहीं अगर 80% से 75 की रेंज में आ गए तो भैया 16% सरचार्ज देना पड़ेगा, यानी कि समझ सकते हो कितना ज़्यादा सरचार्ज तुम्हें एक्स्ट्रा देना पड़ेगा अगर आप यहाँ पे। अच्छा ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि देखो जब तक जीरो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे देखो ये बैंड बड़ा इंपॉर्टेंट है, 0.9 से लेके 1 के बीच में कोई सरचार्ज नहीं, और उसके बाद देखो कितनी तेज़ी से सरचार्ज बढ़ रहा है, दो परसेंट, चार, नौ और सोलह हो गया सीधे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। ये वाला देखो, ये वाली कैटेगरी, अगर इस कैटेगरी में तुम फंस गए तो सोलह परसेंट सरचार्ज देना पड़ेगा, समझ रहे हो, बिल्कुल हालत ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ बड़ी ध्यान रखने वाली बात है। इसीलिए सोलह परसेंट मतलब समझ रहे हो एक सौ साठ रुपये, यानी कि अगर हज़ार रुपये का बिल आ रहा था तो उसके साथ प्लस एक सौ साठ रुपये अलग से लग के आएंगे, और यहाँ लिखा होगा बीच में सरचार्ज, नीचे साइड में छोटा सा लिखा होगा सरचार्ज, और नेट बिल तुम्हारा ऐसे करके वन वन सिक्स जीरो का बन जाएगा। क्लियर हो रहा है? तुम्हें समझ में नहीं आएगा क्योंकि मीटर तुम्हारा हज़ार रुपये ही बता रहा होगा। तो I hope इसे समझ में आ गई कि बहुत डिटेल में इसको discuss कर लिया है। आगे चलते हैं, अब लेक्चर बहुत लंबा खिंच जाएगा वरना। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हो, लेक्चर पसंद आया तो लाइक कर सकते हो। क्या फीलिंग है, अगर मज़ा आ रहा है यार तो उसको बताओ यार, अच्छा लगता है जान के कि आपको लेक्चर पसंद आ रहा है। नाउ अब बात कर लेते हैं कि भाई सिस्टम, हमारा पावर सिस्टम सरचार्ज क्यों चार्ज करता है भाई, हम लोग क्यों एक्स्ट्रा पेनाल्टी क्यों डाल रहे हैं आखिर। इसको मैंने आपको मोटा मोटा तो बता ही दिया था, लेकिन अब जरा इसको एक बार और ध्यान से देख लेते हैं टॉपिक के तौर पे। मान लेते हैं ग्लास है हमारे पास, इसके अंदर इतनी हमारे पास पर्टिकुलर कोल्ड ड्रिंक है और ये झाग है। यही ग्लास में तो मैं हर बार कोल्ड ड्रिंक का पिला रहा हूँ पिछले तीन चार लेक्चर से, तो उसी के ऊपर ध्यान देते हैं। नाउ ये जो कोल्ड ड्रिंक है इसके अंदर ये हमारी एक्टिव है और ये जो ऊपर झाग देख रहे हो this is your reactive power. Clear हो रहा है यहाँ पे। नाउ अगर हम इस पर्टिकुलर केस की बात करें तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर तुम जो मार्केट से ग्लास तुमने लिया है उसके अंदर इतनी तुम्हें कोल्ड ड्रिंक मिल रही है और इतना तुम्हें झाग मिल रहा है। क्लियर हो गया। नाउ दूसरे केस की बात कर लेते हैं। अब क्या हुआ, रिएक्टिव पावर की डिमांड बढ़ गई तो झाग बढ़ गए, झाग बढ़ गए तो कोल्ड ड्रिंक आपकी ऑटोमेटिकली कम हो गई। ठीक है। अब अगर तुम्हारी कोल्ड ड्रिंक ऑटोमेटिक कम हो गई है तो भाई तुम तो शिकायत करोगे, तुम पावर सिस्टम वालों से कहोगे यार मुझे तो एक्टिव पावर ज़्यादा चाहिए, मैं तो बिल इतना ज़्यादा पे कर रहा हूँ, मतलब मैं कोल्ड ड्रिंक पीने आया हूँ ना, झाग पीने नहीं आया हूँ, तो ये बबल्स जो तुम मुझे ग्लास में भर के दे रहे हो ये मुझे नहीं चाहिए, दिस इज़ यूजलेस, हमें कोल्ड ड्रिंक पीनी है। तो यूटिलिटी वाले क्या करेंगे, यूटिलिटी वाले भैया ये कह देंगे कि ठीक है भैया आपकी रिएक्टिव पावर बढ़ गई है और एक्टिव पावर कम हो गई है। लेकिन जो हमारा एक बात हमेशा याद रखना, जो भी तुम सिस्टम यूज़ कर रहे हो यानी घर में मोटर एसी जो भी चला रहे हो, उसको जितनी रिएक्टिव चाहिए और जितनी एक्टिव चाहिए वो ड्रॉ करेगा ही करेगा अगर वो चलेगा, वरना नहीं चलेगा। क्लियर हो रहा है? यानी कि अगर तुम अपने घर में एसी ऑन करते हो तो एसी सर्टेन अमाउंट की रिएक्टिव और सर्टेन अमाउंट की एक्टिव पावर खींचेगा ही सिस्टम से। समझ में आ रहा है ये बात? तो अगर आप फॉर एग्जांपल अगर तुम टीवी चला रहे हो तो टीवी को जितनी एक्टिव और जितनी रिएक्टिव चाहिए वो उतनी सिस्टम से विड्रॉ करेगा, और सिस्टम अगर नहीं दे पाएगा तो टीवी शट डाउन हो जाएगा या फिर लाइट चली जाएगी, जैसा होता है कई बार देखा होगा गर्मियों में बहुत ज़्यादा एसी ऑन हो जाते हैं तो भाई सिस्टम से मांगी जाती है इतनी ह्यूज पावर, अगर सिस्टम नहीं दे पाता है तो ट्रिप हो जाती है एमसी वहाँ से। तो बिल्कुल वैसे ही, तो सिस्टम को जितनी रिएक्टिव और जितनी एक्टिव चाहिए उतनी वो लेगा। ठीक, अब क्या करा जाए, रिएक्टिव बढ़ गई और एक्टिव कम हो गई, तो भाई यूटिलिटी के पास फ़ोन आया कि भाई हमें तो इतनी ही कोल्ड ड्रिंक चाहिए, यानी कि ये जो हमने मार करी है ना, हमने जो बिल पे किया है, तुम लड़ने पहुंच जाओगे कि हमने तो इतनी कोल्ड ड्रिंक की डिमांड रखी थी और आपने इतनी सी कोल्ड ड्रिंक दी है। तो यूटिलिटी वाले तुम्हें समझाएंगे कि भैया रिएक्टिव पावर की आपने डिमांड बढ़ा दी है तो कोल्ड ड्रिंक कम हो गई। हम कहेंगे यार देखो ये कहानी हमें मत बताओ, हमें कोल्ड ड्रिंक चाहिए और उतनी कोल्ड ड्रिंक हमें दो। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो अब क्या करेगा यूटिलिटी, क्या करेगा, सेम अमाउंट की कोल्ड ड्रिंक उसे डिलीवर करनी है with increased amount of reactive power. Problem समझो, बहुत इंपॉर्टेंट।
यहाँ से यहाँ पे जाने पे क्या हो गया, हमें क्या हो गया, पी कम हो गई है और क्यू बढ़ गई है, ठीक। अब हमें क्या करना है, हमें क्यू को बढ़े रहने देना है, सेम अमाउंट की रिएक्टिव पावर भेजनी है with same amount of P, यानी कि क्यू बढ़ गया है वो भी भेजना है और एक्टिव पावर जो है वो भी भेजनी है। तो बढ़ा हुआ क्यू और एक्टिव पावर दोनों हमें भेजनी है। तो इसका क्या तरीका होता है, इसका एक ही तरीका है कि हम लोग क्या करें, हम लोग एक बड़ा ग्लास ले लें। अगर बड़ा ग्लास ले लोगे तो उसमें क्या होगा, उसमें कोल्ड ड्रिंक भी हमारी आ जाएगी जितनी हमें चाहिए, और जितनी रिएक्टिव पावर चाहिए वो भी हमारे पास आ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो सेम अमाउंट की कोल्ड ड्रिंक और सेम अमाउंट का झाग उसके अंदर आ जाएगा। देखो जितनी हमें ये चाहिए थी यहाँ मिल गई, रिएक्टिव पावर बढ़ी हुई चाहिए थी बल्कि यहाँ पे ये आएगा, रिएक्टिव पावर बढ़ी हुई मिल गई। क्लियर हो गया? तो देखो अब क्या हुआ, यानी कि अगर मैं आपसे कहता हूँ आपको एक सर्टेन अमाउंट की कोल्ड ड्रिंक चाहिए थी, सर्टेन अमाउंट की रिएक्टिव पावर चाहिए थी, आपने क्या करा, चुपके से रिएक्टिव पावर की डिमांड बढ़ा दी, तो पावर यूटिलिटी की क्या हुआ, यूटिलिटी की जो जो आपको एक्टिव पावर दे रहा था वो कम हो गई। तो ऐसे केस में आप लड़ने पहुंच गए, आपने कहा नहीं भैया हमें उतनी ही एक्टिव पावर चाहिए with increased amount of reactive power. तो ये कब संभव हो पाएगा, ये केवल तभी हो सकता है कि झाग भी ज़्यादा हो और कोल्ड ड्रिंक भी ज़्यादा हो। बात समझ रहे हो? तुमने कहा नहीं मुझे झाग भी ज़्यादा चाहिए और कोल्ड ड्रिंक भी ज़्यादा चाहिए, तो ऐसा करने के लिए ये कब कब हो पाएगा, ये तब हो पाएगा जब एक बड़ा ग्लास लिया जाए। अब एक बात ज़रा सोच के बताओ, अगर तुम बड़ा ग्लास लोगे तभी तुम्हें झाग भी ज़्यादा मिलेंगे और कोल्ड ड्रिंक भी ज़्यादा मिलेगी। तो अगर बड़ा ग्लास लोगे तो भाई इसकी कॉस्ट भी तो बढ़ जाएगी। इसकी कॉस्ट, क्योंकि ग्लास तुमने बड़ा ले लिया है, अब ये जो बड़ा ग्लास लिया है इसकी कॉस्ट ज़्यादा होगी, ये कॉस्ट कौन पे करेगा, ये तुम तुम्ही को तो पे करना पड़ेगा, यूटिलिटी थोड़ी पे करेगी। भाई अगर आप मैकडी में जाके ऑर्डर करते हो कि मुझे लार्ज फ्रेंच फ्राइज चाहिए, तो लार्ज फ्रेंच फ्राइज के पैसे तो तुम्हें ही देने पड़ेंगे ना। तो ये जो कॉस्ट बढ़ गई है ना, इसी को हम कह देते हैं सरचार्ज। यानी कि ये जो एक्स्ट्रा कॉस्ट आई, ये जो पूरा कहानी मैंने तुम्हें समझाई है, ये बेसिकली यही है, कंडक्टर का साइज क्यों बढ़ाया हमने, बस उसी को मैंने ग्लास के तरीके समझाया है। तो ये जो ग्लास बड़ा लिया है इसकी वजह से जो एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करी है, this is what we called surcharge. Clear हो गया? और ये जो सरचार्ज होते हैं ये वो पेनाल्टी की तरह आपके बिल में लग के आते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे? ठीक है। और क्यों आपसे सिस्टम डिमांड करता है यूटिलिटी, क्योंकि भैया उसको बड़ा ग्लास इस्तेमाल करना पड़ रहा है, यानी कि उसको मोटे कंडक्टर इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं तुम्हारे घर को बड़ी हुई कोल्ड ड्रिंक और बढ़ी हुई रिएक्टिव पावर देने के लिए, मतलब बबल्स को देने के लिए। क्लियर हो गया यहाँ पे? आई होप समझ में आएगा। ये एनालॉजी आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। नाउ अब बात कर लेते हैं कि भाई डिफरेंस क्या है Electricity Bill domestic और इंडस्ट्रियल कंज्यूमर में। नाउ मैंने आपको बताया हम लोग तो domestic के अंडर में आते हैं और इंडस्ट्रियल वाले जो होते हैं वो नीचे कैटेगरी में आते हैं। तो हम लोग को ये फैसिलिटी क्यों दी गई है, हम लोग को आखिर क्यों सरचार्ज से मुक्त कर दिया गया, तो जरा उसको देख लेते हैं। तो अगर हम होम की बात करें, domestic लोड की बात करते हैं, तो हमारी जो वी आर रिक्वायरमेंट होती है, वी आर मतलब रिएक्टिव पावर, वी आर आपको पता होगा यूनिट होती है रिएक्टिव पावर की। तो भैया जो हमारी रिएक्टिव पावर की रिक्वायरमेंट होती है बहुत कम होती है।
तो इसीलिए ये कोई मेजर कंसर्न नहीं है यूटिलिटी के लिए। भाई अगर हम दो चार रुपये वो हमसे ले लेंगे तो उनका कुछ भला नहीं होगा, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। इसीलिए वो क्या करते हैं, इसीलिए वहाँ हमारे घरों पे kWh आर मीटर लगे होते हैं। तो I hope समझ में आ गया होगा कि जो तुम्हारे घर के जो मीटर लगे होते हैं वो kWh आर मीटर क्यों है, क्यों? क्योंकि भैया हम लोग सीधे साधे लोग हैं, हमारे घर पे छोटी मोटी मशीनें हैं, अगर एसी भी चला रहे हो तब भी रिएक्टिव पावर इतनी ज़्यादा हम ड्रॉ नहीं करते as compare to the industry. बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर रेफरेंस, ये जो मैं कह रहा हूँ ना वेरी लो, वेरी लो का कंपेरिजन कौन है, कौन तय करेगा कि कम है, तो ये जो तय करने वाले हैं ये है इंडस्ट्री, यानी कि compare to industrial load. Industry की बात कर लेते हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री है भैया, वहाँ पे सामान बहुत बन रहा है, इंडस्ट्री है तो इंडस्ट्री का क्या है, बहुत ही हाई वी आर रिक्वायरमेंट है। हाई वी आर रिक्वायरमेंट है तो ये मेजर कंसर्न है, क्योंकि भैया यही तो वो दिक्कतें हैं। और इसीलिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, kWh आर मीटर अगर यूज़ करोगे तो सरचार्ज लग के देंगे, वरना एक और तरीका क्या है हमारे पास, के वी आर मीटर का इस्तेमाल करें, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने कंपेयर कर दिया कि इंडस्ट्रियल और डोमेस्टिक लोड को। तो अगर आप डोमेस्टिक के अंडर में आते हो तो क्योंकि हमारी, यानी कंक्लूड करूँ अगर मैं जो बताया मैंने, अगर आपका घर वर है तो घर वाले जो जितने भी लोग हैं, जो घर घर गृहस्थी वाले हैं, वो लोग क्या है, उनकी वी आर रिक्वायरमेंट कम है, इसीलिए ये कोई मेजर कंसर्न नहीं है। तो आपके घरों में kWh आर मीटर लगा के काम चल जाता है, यूटिलिटी आपसे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मांगती। लेकिन अगर हम इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो भैया वहाँ पे बड़ी बड़ी मशीनें लगी होती हैं, वहाँ पे रिएक्टिव पावर रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, तो ये एक मेजर कंसर्न है। और ऐसे केस में दो तरीके हैं यूटिलिटी के पास जो हमने पीछे सीखे थे, या तो kWh आर मीटर यूज़ करो तो सरचार्ज लगाओ, वरना फिर kVA meter यूज़ करो, यानी कि एपरेंट पावर को मेजर करें। नाउ एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे एक और आता है कि भाई इंडस्ट्री का इतना पुअर power factor क्यों होता है। यानी कि अगर हम बात करें, हमने अभी ये सारी चीज़ें डिस्कस करी, हमने कहा कि हम लोग बहुत खुशनसीब हैं कि हम लोग हाई power factor वाले कैटेगरी में आते हैं और हमसे बिल्कुल भी सरचार्ज नहीं लिया जाता है, ना ही किसी तरीके की पेनाल्टी डाली जाती है, ना kVA meter का इस्तेमाल करा जाता है। पर इंडस्ट्री के साथ ये सब सितम क्यों हो रहे हैं भाई, ये आखिर इंडस्ट्रीज़ ने क्या बिगाड़ा है, इंडस्ट्रीज़ का पुअर power factor क्यों होता है, इसको भी ज़रा चर्चा कर लेते हैं, बहुत लोग मन में क्वेश्चन होगा। तो अगर इंडस्ट्री की बात करें तो इंडस्ट्री में जो मेनली यानी कि मेजॉरिटी में जो मशीन यूज़ होती हैं वो होती है इंडक्शन मोटर, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर आपने three phase induction motor cover नहीं करी है, बहुत मेरे पास मतलब हर दिन एक मैसेज आ जाता है, तो जल्दी उस पर काम चल रहा है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर ये पावर सिस्टम में मैं थोड़ा सा व्यस्त हूँ, इसके बाद हम लोग आई होप दिस ईयर हम लोग इसको शुरू करेंगे और थ्री फेज इंडक्शन मोटर को कवर करेंगे, तो वहाँ पे हम सीखेंगे कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर क्यों रिएक्टिव पावर ज़्यादा मांगती है। तो ये तब तक के लिए आपको थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा। खैर टॉपिक पे आते हैं। तो अगर इंडस्ट्रीज़ की बात कर लें तो मेनली जो इंडस्ट्रीज़ का जो लोड है वो होती है इंडक्शन मोटर, वहाँ पे इस्तेमाल होती हैं। इनकी मेंटेनेंस आसान होती है और इनको चलाना आसान है, कंट्रोल करना आसान है, ये सारी फीचर्स होते हैं। तो मेनली इंडक्शन मोटर है, चाहे वो सिंगल हुई या थ्री फेज हुई। ना अगर हम इंडक्शन मोटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इंडक्शन मोटर की एक बड़ी खास बात होती है कि इनका लो और lagging power factor होता है। इन दोनों में अंतर पता होगा आपको, मैंने आपको जब कैटेगरी बताई थी power factor की तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि लो power factor और लैगिंग, लो का मतलब हो गया bad power factor ठीक है, यानी कि 0.9 से नीचे, ठीक है, 0.9 से नीचे, ऐसे नहीं बनेगा, ऐसे बनेगा, 0.9 से नीचे power factor होता है, ठीक है, ये गलत बनाया, ठीक है। तो इंडक्शन मोटर जो होती है उसका low power factor and lagging, low का मतलब हो गया 0.9 से नीचे होगा और लैगिंग का मतलब हो गया कि इंडक्टिव लोड हमने यूज़ करे हुए हैं। याद होगा आपको मैंने बताया था, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कैटेगरी, कई लोगों को इस पर डाउट होगा कि सर लो power factor क्या मतलब होता है, पुअर power factor क्या होता है, positive power factor क्या होता है, नेगेटिव क्या होता है और लैगिंग लीडिंग क्या होता है। तो आप इसके लिए मेरा पुराना लेक्चर देख सकते हो, types of power factor, one of the most important lecture है और बहुत ही एक ब्यूटीफुल तरीके से मैंने वहाँ पे कवर किए हैं सारी चीज़ें, तो आप उसको जाके देखें, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। तो शुरू करते हैं, यहाँ पे मतलब इस क्वेश्चन का आंसर देता हूँ मैं आपको कि इंडक्शन मोटर हमने इस्तेमाल करी। इंडक्शन मोटर की खास बात क्या है कि इनका लो और lagging power factor है, यानी कि लो भी है और लैगिंग भी है। तो ऐसे केस में क्या होगा, यानी कि अगर हम इस इंडक्शन मोटर को आप देख सकते हो, अगर हम इसे नो लोड पे ऑपरेट कर दें तो इसका power factor बस 0.2 और 0.3, मतलब सोच सकते हो ना कितना ज़्यादा सीवियर, सीवियरली पुअर है। एक होता है पुअर, एक होता है पुअरेस्ट, तो ये पुअरेस्ट होता है। यानी अगर हम इंडक्शन मोटर को बिना लोड के स्टार्ट कर दें तो इसका power factor 0.2 से लेके 0.3 के अप्रॉक्स रहता है, मतलब ह्यूज अमाउंट की रिएक्टिव पावर ये ड्रॉ करेगा सिस्टम से। तो भाई उसकी पेनाल्टी भी बहुत तगड़ी आएगी, और अगर पेनाल्टी नहीं लोगे, kVAh meter लगाओगे तो kVAh meter भी बहुत तेज घूम जाएगा, फटाफट फटाफट आपकी रीडिंग बढ़ जाएगी। क्लियर हो रहा है? तो भाई इतनी ज़्यादा पुअर power factor है तो इनको कैसे हम छोड़ दें, तो यूटिलिटी को लॉसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे अगर इंडस्ट्रीज़ को छोड़ देती हैं। अच्छा चलो ये नो लोड हो गया, अगर हम फुल लोड कर दें तो, तो भैया फुल लोड पर भी इनका power factor 0.9 से नीचे ही रहता है, 0.8 से लेके 0.9 के बीच में ही ख़त्म हो जाती कहानी। यानी कि अगर हम फुल लोड ले लें तब भी हम लॉसेज में हैं। क्लियर हो रहा है? यानी कि अगर हम इंडक्शन मोटर बिना लोड के चलाएंगे तब तो घाटा हो ही रहा है, तब तो यूटिलिटी का बैंड बच जाएगा, इतनी ज़्यादा रिएक्टिव पावर मांगी जाती है। और अगर फुल लोड पे भी इंडक्शन मोटर चल रही तब भी काफ़ी ज़्यादा पुअर power factor है, देख सकते हो 0.8 से 0.9, यानी कि कौन सी कैटेगरी है जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में लिख के, 0.8 से लेके 0.9 मैंने बताया था, ठीक है। आंसर क्या है, bad power factor की कैटेगरी में आता है। कई कई जगहों पे तो जैसे कोई अच्छी जगह है, जैसे फॉर एग्जांपल कहीं बहुत अच्छी पावर क्वालिटी अगर मेंटेन करी जा रही है तो ये पुअर power factor की क्वालिटी में भी आ जाएगा, समझ में आ रहा है। तो बैड और पुअर की power factor क्वालिटी में आता है फुल लोड पे। सोचो फुल लोड पे ये जिसमें हम कहते हैं कि फुल लोड पे इंडक्शन मोटर का power factor इंप्रूव होता है, तब ये बैड में आ रहा है, तो सोचो नो लोड पे तो पुअरेस्ट में आ जाएगा, यहाँ पे दिखा हुआ है। क्लियर हो रहा है? तो यहाँ से आप एक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो रही है कि भैया इतना ज़्यादा, जब सबसे ज़्यादा इंडक्शन यानी कि इंडस्ट्रीज़ में मेजॉरिटी में इंडक्शन मोटर यूज़ होती है और वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव पावर डिमांड करेंगी, power factor बहुत पुअर है, तो इसीलिए भैया उन पर पेनाल्टी तो पड़नी तय है। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो इसीलिए इनका पुअर power factor होता है क्योंकि रिएक्टिव पावर डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है। क्लियर हो गया? अच्छा, और भी कुछ चीज़ें हैं जैसे कि इंडस्ट्रीज़ के अंदर अगर हम लोग हीटिंग फर्नेस का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि कोई मेटल से रिलेटेड इंडस्ट्री है जहाँ पे हीटिंग फर्नेसेस का इस्तेमाल हो रहा है या फिर आर्क लैम्प का इस्तेमाल हो रहा है, तो इन दोनों के साथ भी एक खास बात होती है कि इनका भी एक्सट्रीमली लो power factor होता है। तो यहाँ से ओवरऑल पिक्चर जो कंक्लूड हमने करी कि इंडस्ट्रीज़ का power factor जो होता है काफ़ी पुअर होता है, और उसके पीछे रीज़न क्या है, तीन इंपॉर्टेंट रीज़न। सबसे बड़ा अगर हम हाईलाइटर से मार्क करते हैं तो सबसे बड़ा रीज़न हो गया इंडक्शन मोटर, उसके बाद heating furnace and arc lamps. तो ये तीनों के तीनों जो मेजर कंपोनेंट है इंडस्ट्रीज़ के जिससे काम करते हैं हम लोग, उन तीनों का ही power factor पुअरेस्ट होता है। और पुअर power factor के साथ जब डील करोगे, रिएक्टिव पावर ज़्यादा मांगोगे, तो भैया सरचार्ज तो भरना पड़ेगा, क्योंकि यूटिलिटी को हम बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाते हैं। इसीलिए कंज्यूमर को उन्होंने छोड़ दिया है, क्योंकि देखो अब तुम कंपेयर करके देख सकते हो, सोच के देखो जरा, इंडस्ट्री 0.0.3 पे काम कर रही है और हम लोग 0.92 पे, तो हमारा जो रिएक्टिव पावर डिमांड है बहुत ही नेग्लिजिबल है compare to the induction motor की या फिर इंडस्ट्री से। इसीलिए भैया जो घर वाले हैं, जो डोमेस्टिक हैं, आप लोग इस बात का शुक्रिया अदा कर सकते हैं भगवान को कि आप इस कैटेगरी में हैं जिससे आपके ऊपर ना तो कोई सरचार्ज लग के आता है और ना ही kVAh meter आपको लगाना पड़ता है, यूटिलिटी ने आपको छोड़ रखा है। क्लियर हो गया यहाँ पे। अगर इंडस्ट्री खोलोगे और बड़ी बड़ी मोटरें लगाओगे तो तुम्हें पकड़ लिया जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो आई होप इस लेक्चर समझ में आया होगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग लेक्चर था। आई होप मैंने बनाया तो मुझे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, आपको अगर पसंद आया है तो लाइक कर सकते हैं, अपनी फीलिंग शेयर करें। अगर लेक्चर अच्छा लगता है, कुछ नया सीखा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करो यार, क्योंकि बहुत बार लोग जो होते हैं कमेंट सेक्शन से देख के कुछ उन्हें नए पॉइंट आ सकते हैं, नए आइडियाज़ आ सकते हैं, तो इसीलिए कमेंट सेक्शन में वो चीज़ ज़रूर डिस्कस करो जो आपने नई सीखी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। और शेयर करें जो भी आपको लगता है कि ज़रूरतमंद है उनके साथ शेयर करें, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप लोगों को बताएँ कि भाई ये लेक्चर्स अवेलेबल हैं और जिससे कि उनका काफ़ी हेल्प हो सकती है। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। आने वाले लेक्चर्स में power factor के अब तक 3-4 लेक्चर मैं ले चुका हूँ। अब, अब तक हमने सीख लिया है कि भैया कितना चीज़ें बिगड़ चुकी हैं, power factor कितना पुअर होगा तो क्या असर होता है, ये सब सीख लिया। अब हम लोग इसकी रिकवरी के ऊपर काम करेंगे कि ठीक है चलो power factor ख़राब हो गया, इंडस्ट्री हमने खोली है, power factor ख़राब है, सरचार्ज दे रहे हैं, तो अब कर कैसे सकते हैं, बचा कैसे सकते हैं अपनी इंडस्ट्री को, बिल को कम कैसे कर सकते हैं, चाहे वो घर वाले हुए चाहे इंडस्ट्री वाले हुए। power factor पुअर हो गया, बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो उस बिल को कैसे रोकें, समझ में आ रहा है। तो power factor correction technique के ऊपर नेक्स्ट लेक्चर बिल्कुल तैयार है और वो जस्ट आपकी थाली में परोसा जाएगा अगले सेशन में। तब तक के लिए धन्यवाद।